अगर आपको पता चले कि आप Saurabh जी, आप कभी Atiq Ahmed या दूसरे किसी Bahubali से मिले हैं? अगर हाँ तो आपका अनुभव कैसा रहा? आ, बाहुबलियों में एक नाम गिनाया जाता है फैजाबाद के अभय सिंह का। तो अभय सिंह वर्सेस खब्बू तिवारी की पत्नी एक बड़ा ये हॉट सीट कही गई थी। तो हम लोग अभय सिंह का Interview करने गए थे और बड़ी चाक चौबंद सुरक्षा रहती है वहाँ पे। शाम रात को पहुँचे थे, बातचीत हुई थी और दिलचस्प अनुभव था, पर वो इतना कट टू कट था कि उससे इतर कुछ बात नहीं हो पाई। बाहुबलियों में कई लोग रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया का नाम भी गिनाते हैं। उनके साथ खूब समय बिताया। वो Interview तो बहुत देखा ही गया, Interview के बाद भी चर्चा हुई। और मैं आपको एक प्रसंग बताता हूँ रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया का। उन्होंने जब हम लोग वहाँ पहुँचे और उसके पहले से वो Lallantop देखते हैं, तो जैसे ही हम लोग पहुँचे तो वो हमसे मिलने आए अपनी बैठक से निकल के। उनके घर जब पहुँचे तो उनके वहाँ पे कार्यकर्ता होंगे, उन्होंने हमारी तस्वीरें खींची जिसमें हम गाड़ी से उतर रहे हैं, मिल रहे हैं और राजा भैया भी मिल रहे हैं। वो तस्वीरें उनकी पार्टी के सोशल मीडिया हैंडल्स पर पोस्ट हुई होंगी। उसके कुछ हफ्तों के बाद हम लखनऊ में थे एक होटल में, और वहाँ पे हमारी मुलाकात हुई दुष्यंत सिंह से। दुष्यंत सिंह सांसद हैं राजस्थान से। उनकी माँ वसुंधरा राजे कई बार मुख्यमंत्री, दो बार मुख्यमंत्री रही हैं दस साल तक राजस्थान की। तो दुष्यंत सिंह से मेरी वो पहली मुलाकात थी, पर वो बोले कि अरे मैं आपको जानता हूँ पहले से। उन्होंने एक पंजाब में हमने Interview किया था गजेंद्र सिंह शेखावत का, उसका जिक्र किया उसके किसी प्रसंग का, और फिर कहा कि आ, हमने आपकी राजा भैया के साथ फ़ोटो देखी। तो मैंने कहा अच्छा जी। तो उनकी कुछ रिश्तेदारी भी है। रिश्तेदारी कैसी है कि राजा भैया के मामा हैं समथर के, गरौठा के, राजा समथर कहा जाता है उनको, और उनकी जो बिटियां हैं यानी राजा भैया की ममेरी बहन, वो ब्याही हैं दुष्यंत से, तो उस हिसाब से उनकी रिश्तेदारी भी है। तो बोले मुझे बड़ा ये अचरज हुआ कि ये किससे मिलने के लिए जा रहे हैं राजा भैया इतना आगे बढ़ के गाड़ी के पास। तो इस तरीके से आप देखिए छवियों के हिसाब से कैसे छवि बनती है। खैर Interview हुआ, बातचीत हुई, उन्होंने अपने परिजनों से भी मिलाया। फिर उसके बाद वो कुछ बता रहे थे राजा भैया, जो बता रहे थे उसमें वीर रस का प्राचुर्य था। और जब वो ये बता रहे थे तो उनके ड्राइंग रूम में एक बड़ी सी पेंटिंग लगी हुई है जिसमें राजा राम, राजा राम क्यों कह रहा हूं, क्योंकि राम ने उसमें राजसी वस्त्र पहने हुए थे, हनुमान को गले से लगाए हुए हैं और दोनों लोग रो रहे हैं। तो इतनी करुणा से भरी तस्वीर थी, उसके सामने वीर रस के प्राचुर्य की बात हो रही थी। तो एक ये प्रसंग है। एक प्रसंग और है, एक और Bahubali थे और उनसे खूब सख्त सवाल पूछे गए Interview में हमारे साथी के द्वारा।
और जब Interview पूरा हुआ तब तक जो पत्रकार था स्थानीय जिसने इसका आयोजन करवाया था उसकी लौका ले गई थी, मतलब वो घबराया हुआ सा था और bahubali के समर्थक बार बार उसको घूर के देख रहे थे। जैसे ही Interview कंप्लीट हुआ तो उनको लगा कि अब इसमें कुछ कट what हो जाएगा, कुछ चेंज हो जाएगा, लेकिन हमारे साथी ने तुरंत कैमरा पर्सन से कहा, हाँ भाई कितने लोग थे? तो उसने कहा साहब छियालीस सौ लोग, मतलब इतने लोग LIVE देख रहे थे। तो जैसे ही bahubali को पता चला कि ये LIVE चल रहा था तो उसके बाद से फिर उन्होंने शिकायतें नहीं की। इसकी एक उपकथा भी है पर वो नहीं बताऊंगा वरना ट्रेड सीक्रेट लीक हो जाएगा। तो ये जो bahubali नज़र आते हैं ये प्रेस वालों के साथ, ख़ास तौर पर जो दिल्ली और लखनऊ की प्रेस है उनके साथ खूब जोशो खरोश के साथ मिलते हैं और तब तक तो बड़ी आत्मीयता या गर्माहट दिखाते हैं जब तक इनके राजनीतिक हितों को कोई बड़ी चोट ना पहुंच रही हो, क्योंकि इनको भी पता है कि इनके आभा मंडल की निर्मित में इस चीज़ का बड़ा योगदान है कि इनके बारे में बात की जाए। और आते तो हमारे आपके बीच से ही, इसी समाज से हैं, स्वीकारता भी है, इसीलिए चुनाव भी जीतते हारते हैं। और बाकी अभी तक ज़्यादा मुलाकात नहीं हुई है। हाँ, उनसे भी एक बार मुलाकात हुई थी, विजय सिंह, आ, ये फर्रुखाबाद सदर से विजय सिंह, दमयंती सिंह, जो ब्रह्मदत्त द्विवेदी हत्याकांड में सज़ा पाए हुए हैं, तो वो अगर आप 2017 का वीडियो देखेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा। तो इस तरह से मिलते रहते हैं हम लोगों को जो राजनीति में हैं। और Mukhtar Ansari और Atiq Ahmed से कभी मेरी मुलाकात नहीं हुई है।